श्रोताओं, आज इस कार्यक्रम में हमारे मेहमान हैं डॉक्टर नवीन जोशी। डॉक्टर नवीन जोशी एसोसिएट प्रोफेसर हैं उत्तराखंड आयुर्वेद विश्वविद्यालय में और आज इस कार्यक्रम में हम आपसे बातचीत करेंगे कोरोना वायरस के संबंध में। डॉक्टर नवीन जोशी, कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
डॉक्टर नवीन जोशी, हम सभी जानते हैं कि कोरोना वायरस का जो प्रकोप है वो लगातार बढ़ रहा है और एक चिंता का विषय है और ये पूरा विश्वव्यापी है, महामारी के रूप में ये बीमारी फैल रही है। यदि हम उत्तराखंड की बात करें तो इस समय क्या स्थिति है?
उत्तराखंड में कोरोना वायरस के एक यहाँ रोगी मिला है और बाकी यहाँ पे रोग से बचाव के लिए काफ़ी कुछ प्रयास किए जा चुके हैं। तो उत्तराखंड में अभी इससे वैसे कोई पैनिक की स्थिति नहीं है, लेकिन हाँ, रोकथाम के लिए जो सारे उपाय किए जाने चाहिए उन उपायों पर जोर दिया जा रहा है और जोर दिया जाने की भी ज़रूरत है। मैं यही कहना चाहूँगा कि कोरोना वायरस के संबंध में जो एक चीज़ सबसे महत्वपूर्ण है वो चीज़ है बचाव। तो बचाव के लिए जो उपाय बताए गए हैं, जो डब्ल्यू एच ओ ने बताया है, उन सभी का हम पालन करें, यही हमें करना है।
डॉक्टर नवीन जोशी, यदि हम आयुर्वेद की बात करें तो हम सभी जानते हैं कि कुछ ऐसे रोग हैं जो वायरस से होते हैं, तो उनके लिए किस तरह का ट्रीटमेंट है और क्या आप मानते हैं कि उनसे किस तरह से ये भिन्न है?
देखिए, जहाँ तक कोरोना वायरस के इलाज के बारे में आप बात करेंगे तो कोरोना वायरस आरएनए वायरस है और ये सामान्य फ्लू वायरस की ही फैमिली का वायरस है, लेकिन ये चूँकि अभी नया वायरस आया है तो अभी इसका कोई सटीक इलाज उपलब्ध नहीं है वैज्ञानिक दृष्टिकोण से और न ही इसकी कोई वैक्सीन बनी है। हाँ, ये प्रोसेस में है जिसमें समय लगेगा। तो अगर आप आयुर्वेद की बात करें तो आयुर्वेद जो है वो हमारे यहाँ दो कंसेप्ट हैं चिकित्सा के, एक बीजवाद और एक क्षेत्रवाद। बीजवाद का अर्थ ये होता है कि वायरस, बैक्टीरिया ये बीज होते हैं जो शरीर रूपी क्षेत्र में आते हैं। तो यदि हमारी क्षेत्र यानी शरीर की इम्यूनिटी अच्छी रहेगी तो हम इस प्रकार के संक्रमणों से बचे रह पाएंगे। और यदि खुदा न खास्ता संक्रमण हो भी जाता है या फिर संक्रमण के संभावित लक्षण भी मिलते हैं तो भी रोग प्रतिरोधक क्षमता इस तरह के वायरसेस को कुछ समय बाद अपने आप नेस्तनाबूद कर देती है और लक्षण भी सामान्य रूप से समाप्त हो जाते हैं।
डॉक्टर जोशी, हमारे श्रोता जानना चाहते हैं आपसे कि ये जो वायरस है इसकी बनावट किस तरह की, इसका स्ट्रक्चर किस तरह का है और ये किस तरह का व्यवहार करता है, कितने देर तक और किस तरह से ये ट्रांसमिट होता है?
देखिए, जहाँ तक इस वायरस के बारे में बात की जाए तो ये वायरस सबसे पहले चीन के वुहान से डिटेक्ट हुआ और जिसे कोरोना वायरस नाम दिया। ये कोरोना वायरिडी फैमिली का वायरस है और ये चूँकि ये पिछले साल ही इसको देखा गया, इसका नाम कोविड 19 दिया गया, यानी कोरोना वायरस 19 जिस नाम से ये जाना जा रहा है। इस वायरस की एक विशेषता यह है कि इसके चारों तरफ एक स्पाइक्स होते हैं, जिन स्पाइक्स के द्वारा ये हमारी कोशिकाओं के अंदर प्रवेश कर जाता है और इसके बाद सबसे पहले जो इसका संक्रमण जो होता है वो ड्रॉपलेट इन्फेक्शंस के थ्रू होता है, यानी कि ये वायरस जो है वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में जो ये फैलता है वो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के थ्रू फैलता है। इसके फैलने का एकमात्र माध्यम ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है। जहाँ
यानी ड्रॉपलेट इन्फेक्शन का मतलब है कि खांसी या छींक के माध्यम से।
जी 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 जब हम खांसते हैं या छींकते हैं तो साथ साथ हमारे साथ साथ कुछ बूंदें निकलती है, जो स्पूटम या म्यूकस या फिर वाटर के रूप में होती है, नेचुरल डिस्चार्ज के रूप में होती है, उसमें यह वायरस रहता है और ये वायरस दूसरे व्यक्ति जो उसके संपर्क में आता है उसके पास यह वायरस उसी नेजल रूट से चला जाता है। और यदि वो व्यक्ति कहीं पर भी कोई इस प्रकार के गैजेट्स यूज़ करता है या कहीं पर टेबल है या हैंडल्स पकड़ता है तो ये वायरस वहाँ पे भी जाता है और दूसरा व्यक्ति फिर उसी हैंडल्स को या उसी गैजेट्स को या उसी टेबल पे आता है तो वो इसको संक्रमित करता है। ये इसके फैलने का तरीका है।
यानी जो मेटेलिक सरफेस है या वुडन सरफेस है उसमें भी काफ़ी देर तक ये रह सकता है।
जी जी, इसके रहने की अवधि काफ़ी देर तक है। तो ये इन सरफेसेस पे, इन हैंडल्स पे यदि हम दो मीटर से कम की डिस्टेंस पे हैं, यदि हम नज़दीक हैं ऐसे संक्रमित व्यक्ति के, तो ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के थ्रू सामान्य रूप से चला जाता है।
तो हम कह सकते हैं कि ये संक्रामक है और ख़तरनाक तरीके से ये फैल भी सकता
जी देखिए, इसका इसमें दूसरे वायरसेस में और इस वायरस में जो सबसे मेन फ़र्क ये है कि इसकी अगर हम मोर्टेलिटी देखें, यानी इससे लोगों की मृत्यु दर देखें, तो वो उतनी ज़्यादा नहीं है, एक से दो प्रतिशत है, यानी सौ में दो लोग ही इससे मृत्यु को प्राप्त होते हैं। लेकिन जो सबसे बड़ा इशू है कि इसकी फैलाव, इसकी जो संक्रामकता है, इसका फैलने का जो रेट है वो कई गुना ज़्यादा है दूसरे वायरस के तुलना में। तो यदि हम इसके फैलाव को देखें तो ये एक पहले एपिडेमिक के रूप में फैला और आज ये ग्लोबल पैंडेमिक यानी पूरे विश्व स्तर पर इसके फैलाव को देखा जा रहा है। तो इसी फैलाव ही इसकी सबसे ज़्यादा इससे चिंता करने की बात है।
है। डॉक्टर जोशी, लक्षण हमारे श्रोता जानना चाहते हैं क्योंकि इन्फ्लुएंजा, कॉमन कोल्ड और खांसी, छींक, जुकाम, इस तरह के लक्षण बताए जा रहे हैं, तो कैसे भिन्न करेगा एक व्यक्ति डॉक्टर के पास जाने से पहले?
देखिए देखिए, सामान्य रूप से जो फ्लू के लक्षण होते हैं, जैसे ज़ुकाम लगना, सिर दर्द होना, हल्का बुखार आना, यह सामान्य रूप से सभी वायरस संक्रमणों में ये लक्षण आते हैं। ये माइल्ड सिम्टम्स होते हैं। यदि इस वक्त इस तरह के लक्षण आ रहे हों और आपको ऐसा लगता हो कि आप कहीं आपका एक्सपोजर हुआ है, तो सबसे बेहतर तरीका है कि आप अपने आप को आइसोलेट कर लें, यानी इसको सेल्फ क्वारंटीन कहते हैं। लेकिन यदि इसके बाद में कुछ समय बाद कुछ लोगों में इससे लक्षण थोड़े से भिन्न आते हैं, जो रेस्पिरेटरी यानी श्वसन तंत्र जो है उसमें कंजेशन होता है और वहाँ एक प्रकार से न्यूमोनिया डेवलप हो जाता है। साथ साथ बाद में यह संक्रमण जीआई ट्रैक्ट यानी हमारी आंतों को भी इन्फेक्ट कर देता है। तो ऐसा अगर कोई विशिष्ट लक्षण आ रहा हो तो जनसामान्य के लिए सीधे सीधे चिकित्सक के परामर्श लेकर के जांच कराने की ज़रूरत है।
जांचें किस तरह की होती हैं और उत्तराखंड की यदि बात करें तो कहाँ कहाँ जांच हो सकती है?
देखिए देखिए इसकी जो सामान्य जांच है वो जो हमारे आईसीएमआर की प्रयोगशाला है वहाँ पे इसकी जांच होती है, जिसमें इसकी हम जेनेटिक वो देखते हैं, इसका जेनेटिक नेचर देखते हैं, इसको पीसीआर कहते हैं। और यदि कोई रोगी पीसीआर में थोड़ा सा लगता है कि पॉजिटिव है, यानी उसका जेनेटिक कंस्टिट्यूएंट उस वायरस से मेल खा रहा है, तो कंफर्मेशन के लिए पुणे में जो वायरोलॉजी लैब है वहाँ पे सैंपल भेजा जाता है और वहाँ पे वुहान स्ट्रेन से इसके वायरस के डीएनए स्ट्रेन को मिलान किया जाता है और जब वहाँ से कन्फर्म होता है तभी कहा जाता है कि यह व्यक्ति कोरोना वायरस से पीड़ित है।
थर्मल स्क्रीनिंग क्या होती है? हमने देखा कि अक्सर जो हमारे एयरपोर्ट्स हैं वहाँ पर उनके चेहरे के सामने एक मशीन है जो जांच करती हुई दिखाई देती है। ये थर्मल स्क्रीनिंग क्या है, इसका क्या कंसेप्ट है?
देखिए, थर्मल स्क्रीनिंग एक ऐसा स्क्रीनिंग का प्रोसीजर है जिसमें किसी व्यक्ति को पता भी नहीं चलता और उसके टेम्परेचर, उसके बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर से यदि टेम्परेचर बढ़ा हुआ है तो ये वह स्क्रीनिंग में, स्कैनर्स में ये बात आ जाती है और उसे अलग कर करके फिर उसकी पूरी जांच पड़ताल की जाती है। तो ये एक मास लेवल पे डिटेक्ट करने का एक तरीका है, विशेषकर एयरपोर्ट्स में जहाँ से उन देशों से जो प्रभावित, जहाँ पे ये संक्रमण बहुत बुरी तरह से फैला है, वहाँ से जो लोग यात्री आ रहे हैं उन लोगों के लिए मास स्कैनिंग करने के लिए थर्मल स्क्रीनिंग की व्यवस्था की गई है और ये कामयाब भी है।
डॉक्टर नवीन जोशी, अब हम बात करते हैं, जैसे आपने आरंभ में कहा कि बचाव ही एकमात्र उपाय है, तो बचाव के क्या तरीके हैं?
देखिए, सबसे जो महत्वपूर्ण है, जैसा कि आपने आयुर्वेद की बात भी की, तो सबसे पहले पर्सनल हाइजीन, जो हमारा आयुर्वेद भी बहुत इस पर जोर देता है, हाथों को अच्छी तरह से धोना, यह फर्स्ट बेसिक चीज़ है कि हाथ को जब भी आप बाहर से यदि एक्सपोजर बाहर जा रहे हैं आप, तो घर जब भी आएँ या अपने वर्क प्लेस पे भी आप अपने हाथों को अच्छी तरह से साफ करें, सैनिटाइज करें। आप इसमें कोई ज़रूरी नहीं है, बेसिकली अल्कोहल युक्त सैनिटाइजर हो तो बेहतर है, वरना आप साबुन से भी हाथ धोएं तो ज़रूर धोएं, यह अत्यंत आवश्यक है। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो हमारे आसपास की जो ऑफिस है या फिर हम जहाँ रह रहे हैं वहाँ की सफाई बहुत ज़रूरी है। प्रॉपर रूप से वहाँ पे पोछा लगे, प्रॉपर सफाई हो, टेबल या फिर हम जो भी जहाँ बैठ रहे हैं, यदि हम कोई हैंडल्स, जैसे कि यूजुअली हमारे घर की भी सफाई करते हैं तो हैंडल्स, खिड़कियों के हैंडल्स वगैरह को, कुंडों को साफ नहीं करते हैं, उन जगहों को की भी सफाई बहुत आवश्यक है। ऑफिसेज में भी हम उन सभी जगहों की सफाई अवश्य ध्यान दें। तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण है, यदि मास्क पहनने की बात के बारे में लोग बहुत बातें करते हैं, लेकिन जो व्यक्ति सामान्य है उसको मास्क पहनने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ, यदि उसको वो संक्रमित व्यक्ति के एक्सपोजर में है या उसको उसकी देखभाल कर रहा है तो उसके लिए मास्क पहनना नितांत आवश्यक है, क्योंकि उससे खतरा है। और चौथी चीज़ जो है, इसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट, जो सबसे महत्वपूर्ण है, अपनी इम्यूनिटी को अच्छा रखना, अपना पर्सनल हाइजीन, अपना खान पान सही रखना, वो बहुत ही ज़रूरी है। तो ये सभी कुछ प्रिकॉशंस रखे जाने चाहिए और इससे जो है आप इस वायरस के संक्रमण से बचे रह सकते हैं।